नाजरीन, अस्सलामों अलेकुम कोई बंदा आराम कर रहा हो, उसको डिस्टब नहीं करना चाहिए, इससे उसके दमाग को मुस्तकिल डैमिज होने का खत्रा हो सकता है, अखरोट खा लिया करो, कोलेस्टरोल के खत्रे से महफूज रहोगे, भरे पेट में हम बिस्तरी करने से पैदा होने वाली उलाद कुछ ज खाने के साथ इस्तमाल करो, दिल की दरकन बेहतर रहती है, चने और खशखाश की फक्की बना कर, रोजाना खाओ तमाग तेज होगा, और कभी जुकाम नहीं होगा, रात को सोने से कबल पिस्ता खा लिया करो, ये दमाग की गर्मी को दूर करेगा और यादाश्ट को भी बे आती है, एलो वेरे जल में हल्दी मिला कर, चेहरे पर लगा लें, निशान दूर हो जाते हैं, खुआब में बास में सफर करते देखना, खुशखबरी मिलने की अलामत है, पुदीने वाली चट्मी इस्तमाल किया करो, बदन में थकावट नहीं होगी, नाखुन काटते वक् सफर करने से कबल, बदन पर जैतून के तेल से, मालिश करने से जितना भी सफर कर लें, टांगे कभी नहीं थकेंगी, काम के दुरान सर में दर्द होने लगे, तो नमक चाट लिया करो, ताजा मुली खाओ, सुस्ती दूर बाग जाएगी, काम करने से कबल, सर पर बदाम का तेल लगाने से, दमाग में ताकत आ जाएगी, वजन उठाने से पहले, लीमू चाट लिया करो, अगर दो खरोट के मगज, रात को सोते वक्ट बच्चों को खिलाए जाएं, तो उनके पेट के कीड़े मर जाते हैं, कच्चा शलजम खाने स दमाग और नजर तेज होती है, शलजम खानसी और पत्थरी में भी मुफीद है, मोटर बाइक चलाने और गर्दो खुबार में काम करने के बाद, थोड़ा सा गुड़ खा लेना चाहिए, इस से दमाग का खत्रा टल जाता है, अगर आपके पेट में दर्द रहता है, तो प दोख जूरे पका कर खा लें, और दूद भी पी जाएं, जो इनसान रात के वक्त चेहरा दो कर नहीं सोता, उसको ड्राउने खौब नजर आना खत्रा है, और ख्यालात और वहम पैदा होता है, जो इनसान या मुगनी को रुज़ाना सुब शाम उठते बैटते, और चलते पढ़ ले, उसकी हर जाइस मुराद पूरी हो जाएगी, इन्शालला, बेरी के पते थोड़े पानी में बारीक पीस कर, सार को लेप करें, और फिर साबन के दो लें, बाल लंबे और गने हो जाएंगे, जो बंदा ज्यादा पानी पीता है, वो ताकतवर रहता है, ज्यादा सोचने वाला बंदा कम मकल होता है, बरतन में फूंक मारने और सांस लेने से मना फरमाया गया है, जो औरत नापाकी की हालत में, गर में खाना बनाती है, ऐसी औरत गर में हूर्बत लाती है, देही के उपर वाला पानी जिगर को दोता है, और ये हर किसम के हैपाटाइटिस क का इलाज है लेसन छीलने के लिए अगर उनको तोड़कर दूब में रख दो तो इसके बाद छीलें असानी से छील जाएंगे अगर पाओं में दर्द है तो जेतून के तेल से रोजाना मालिश करें किश्मिश बकाइदी से रोजाना खाएं कबल अज़ वक्त बालों का क्या आपको मालूम है कि मकड़ी अपने जाल में इसलिए नहीं फंसती क्यूंकि इसके पाओं में एक खास किसम की चकनाहट होती है जो ओरतें गर में खड़े होकर कंगा करती हैं ऐसी ओरतें गर में रिजग की तंगी लाती हैं दो चीज़ों की कमी इनसान की जिन्दगी के अंदर बहुत अजियत देती हैं एक रात की नीन पूरी ना हो तो चेहरा बिगड जाता है दूसरा मनपसंद इनसान मियसर ना हो तो जिन्दगी का मज़ा खराब हो जाता है अगर चेहरे पर जुरियां आ जाएं तो लैसन को चेहरे पर रगड़ो सर में खुश्की हो जाए तो जैतून के तेल में अजवाइन डाल कर लगा लो दांत में दर्थ हो तो इलाइची वली चाए पी लो जिसका माथा बड़ा हो उसकी किसमत बड़ी होती है जो ठंडा पानी पीता है उसके दांत जल्दी खराब हो जाते हैं देसी मुर्ग की यखनी पीने से यरकान नहीं होता चने की दाल को पीस कर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर दाने नहीं होते सेप की इस्तमाल से रात को बार बार पे शाप आना बंध हो जाता है पालक या साग बना कर खाने से रात को बार बार पे शाप आना बंध हो जाता है चेहरे पर कच्चा दूद लगाने से चेहरा खूबसूरत हो जाता है अगर आप हमेशा अपने आपको तंदरुस्त रखना चाहते हैं तो उबला हुआ अंडा रोजाना सुबा को खाएं अगर आपके बदन पर कोई कीड़ा काट जाए तो आपको चाहिए के मुली का रस लगाएं इस से अफाका होगा अगर खौब में बादल नजर आएं तो नेकी करने की दलील है कुछ बातें जिन से अल्लह करीम नराज होता है महमान को देख कर मुँ बनाना उलाद को खास कर बेटी को काली देना अजान के वक्त अपने काम में मसरूफ रहना दस्तरख्वान पर बातें करना खड़े होकर पानी पीना पोदा लगाने से कबल अगर मटी में थोड़ा सा चूना मिला दिया जाए तो पोदा बहुत जल्दी बड़ा हो जाता है ज्यादा सोचना बंदे को खतम कर देता है सूरत रह्मान ग्यारा मर्तबा पढ़ने से जाइज मकासद पूरे होते है नाश्टे में रोजाना ग्यारा खजूरे खाए इसके बाद दूद पी जाए गैस के मर्ज से नजात मिलेगी पालक चेहरे पर जूरियां बनने से रोकती है अनार खाने से रंग सुरख होता है खुश्क रोटी खाने से जवानी बरकरार रहती है ज्यादा मीठे मश्रूबात पीने से परहेज किया करो ज्यादा बहसों मुबासा से अकल में कमी आती है सौफ खाने से मूँ की बदबूख खतम होती है जिस गर में खुश अखलाक औरत रहती है वहाँ गुर्बत और गमी दर्वाजा नहीं खटखटाते क्या आपको मालूम है सारा दिन एक जगा पर पढ़े रहने से डिप्रेशन का खत्रा हो सकता है सुर फातिया शरीफ पढ़कर पेट पार दम करने से पेट का दर्द खतम हो जाएगा जिन लोगों को कब्स का मसला रहता है उनको चाहिए कि वारात को सोने से कबल दूट में थोड़ा सा मक्षन शामिल करके पी जाएए कब्स दूर हो जाएगी गाए का गोश्ट ज्यादा खाने से चेहरे की बेरोन की और कुन जहनी का बाइस हो सकता है रोटी खाते वक्त दो काम करने से बेतहाशा दोलत आती है जो जर्रे दस्तरखवान पर गिरे उनको जाया मत करो अगर गिर जाएं उनको उठा कर खा जाओ खटी इमली का इस्तमाल औरत के लिए मुफीद है इन चीजों से बीमारी आती है नहाने की जगा पर पिशाप करना खड़े होकर पानी पीना नंगे सर बैतुल खला में जाना किन बीमारीों में क्या नहीं खाना चाहिए नजर की कमजोरी में बनास पतिगी मत खाए कैंसर और दमा की बीमारी में तमबाकू नोशी न करे जियाबेती इसमें मीठी इशिया और केला मत खाए खुश खांसी हो तो खजूर खानी चाहिए वक्त से पहले अगर आप बूरे नजर आने लगो सोते वक्त दो अजवा खजूर और एक शेहद का चमच खा लिया करे जवानी वापिस आ जाएगी ज्यादा देर एक ही जगा पर बैठे रहने से परहेज करो वरना मुटापे की बीमारी लग जाएगी सर में खारिश हो तो जैतून का तेल लगा ले गोबी का चिलका बतोर सलाद इस्तमाल कर लिया करो चेहरा खुशबाश और तरो ताज़ा रहेगा खौब में दूद दिखाई दे तो जिस मकदार में दूद नज़र आए इसी मकदार में मालो दोलत मिलने की निशानी है अगर आप मुटापे का शिकार हो जाएं और कोई वोग या वर्जिश करने का वक्त नहीं है तो पांच बार खड़े होकर पाओं को हाथ लगाओ ये एक असान और काराम्द वर्जिश है खौब में दान देखना रंजो गम दर्द होने की और कारोबार में तरक्की मिलने की निशानी है गंदे बालों में कभी तेल मत लगाएं इससे बाल ज्यादा गिरेंगे अगर दिल की बिमारी से बचना चाहते हैं तो रुजाना खाने के वक्त एक प्यास काट कर खा लें इससे दिल की दड़कन नॉर्मल हो जाएगी जब बचा पैदा हो जाए तो उसके कान में अजान देने में ताखीर मत करो वरना उससे मिर्गी का मर्ज होने का अंदेशा होता है खीरा ज्यादा खाने से बुड़ापा जल्द नहीं आता अजवाइन का इस्तमाल बंदे को हमेशा जवान रखता है बासी रोटी खाने से जवानी बरकरार रहती है अगर किसी बच्चे या बड़े बंदे को नजर लग जाती है तो बिस्मिल्ला शरीफ और सुरत कोसर पूरी पढ़कर उसके मूँ पर फूंक दे इन्शालला नजरे बंद का असर जायल हो जाएगा कद्दू का रस पीने से गुर्दे का दर्द रुक जाएगा लीमू दो हिस्सों में काट कर पेशानी पर मसल दे तो सार का दर्द खतम हो जाता है मटर खाने से चेहरा नर्मो मुलाइम हो जाता है जो चीज़ भी जुबान को कड़वी लगे तो जान लो उसमें हजारों नेमतें और शफाएं मुजूद है सुबा को जल्दी जल्दी चल लिया जाए तो दिल की बिमारिया नहीं होती चावल खाकर दूद इस्तमाल करने से पेट खराब होगा